हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल एंड आई होप कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है हमारे इस सीरीज़ में जिसका नाम है fix my design and this is episode number two. अगर आपने एपिसोड वन नहीं देखा है तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पर कार्ड में ऐड कर दूंगा, तो आप जाके उसे चेकआउट कर सकते हो। इस सीरीज़ में हम लोग बेसिकली करते क्या है, आप मुझे डिज़ाइन सबमिट करते हो और मैं उसे फिक्स करता हूँ या अच्छा बनाने की कोशिश करता हूँ। बट आज के इस एपिसोड में मैंने जो डिज़ाइन सिलेक्ट किया है उसे मैं फिक्स नहीं करूंगा, बल्कि उसे मैं कम्प्लीटली रीडिज़ाइन करूंगा। और ये जो डिज़ाइन है ये भेजा है उमेर मलिक ने। तो मैंने ये डिज़ाइन सिलेक्ट क्यों किया इस एपिसोड के लिए? द रीज़न इज़, जब कभी भी हम अपने इनिशियल स्टेज में होते हैं graphic design के, जब हमने बस कुछ ही महीनों पहले स्टार्ट किया हो, तो हम ऐसे टाइप के डिज़ाइन बहुत ज़्यादा बनाते हैं। इसमें कोई बुरी बात नहीं है, मैंने भी ऐसे डिज़ाइंस बनाए हैं, सो इट्स एब्सोल्युटली फाइन. इससे हमें बहुत कुछ सीखने मिलता है। तो मैं इस कंप्लीट डिज़ाइन को रीडिज़ाइन कैसे करूंगा और क्या चीज़ें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं इस वीडियो के साथ। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। बट शुरू करने से पहले यार प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आपने अभी तक नहीं किया है। तो इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, सो इससे पहले कि हम लोग इस डिज़ाइन को रिक्रिएट करना शुरू करें, सबसे पहले समझ लेते हैं कि इसमें इश्यूज़ क्या है। तो मेरे हिसाब से इसमें तीन इश्यूज़ है। सबसे पहला इशू कलर कॉम्बिनेशंस का, नंबर टू शेप्स का और नंबर थ्री फॉन्ट्स या टेक्स्ट का। अब कलर कॉम्बिनेशन में इशू ये है कि जो कलर्स आपने सिलेक्ट किए हैं वो बहुत ही ओल्ड स्कूल है, मतलब पुराने स्टाइल के कलर कॉम्बिनेशन है। ये ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ये बहुत मतलब पहले यूज़ किया जाता था, अभी इतने ट्रेंडी नहीं है और इतने फ्रेश नहीं लगते ये। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो आप प्रोडक्ट शोकेस कर रहे हो, जो आप मैसेज कन्वे करना चाहते हो, उसके साथ वो इतने फिट नहीं बैठ रहे हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ जो है वो है शेप्स, और ये सबसे लाइक बड़ा इशू, शेप्स जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करते हैं आपके डिज़ाइन को बनाने में। ज़्यादा शेप्स यूज़ करेंगे या अननेसेसरी शेप्स यूज़ करने से आपका डिज़ाइन अच्छे से ख़राब भी बन सकता है। ज़रूरी नहीं कि शेप्स डालने से डिज़ाइन अच्छा ही बने। तो यहाँ इस डिज़ाइन में ऐसे बहुत सारे एलिमेंट्स है जो आपने यूज़ किए हैं, जैसे ये सर्कल है, यहाँ पर दो और छोटे सर्कल्स है, यहाँ पर कॉर्नर में सर्कल है और यहाँ पे डॉट्स है कुछ, यहाँ पर जो सोशल मीडिया आइकन्स है वो दिख भी नहीं रहे। और ये इन एलिमेंट्स की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और एंड इट्स एब्सोल्युटली फाइन। जब मैं भी इनिशियल स्टेज में था अपने, तो मैं भी ऐसे बहुत सारे शेप्स यूज़ करता था जिसका कोई सेंस नहीं बनता। बट प्रैक्टिस से डिज़ाइन फंडामेंटल्स और ये सब चीज़ें सीखने के बाद मुझे समझा कि जब कभी भी आप कोई भी शेप यूज़ करो ना, उसका कोई सेंस होना चाहिए। ऐसे नहीं बस डालने के लिए डाल दिया। ऐसे बहुत लोग मैंने देखे हैं बस शेप्स भरने के हिसाब से भर देते हैं। पेन टूल फ्री है, शेप टूल फ्री है तो डाल दो, ऐसा नहीं होता। आपको ध्यान में रखना चाहिए कि आपको जो शेप है वो जो मेन मैसेज, जो आप डिज़ाइन का मेन जो एलिमेंट है उसको एनहेंस करना चाहिए वो शेप्स ने, या उसको हाईलाइट करना चाहिए, व्यूअर के नज़र में लाना चाहिए। ऐसा कुछ चीज़ें होनी चाहिए जो उसको सपोर्ट करे। तो शेप्स का काम होता है आपके design को बैलेंस करना, आपके design को सपोर्ट करना। तो शेप्स को आपको कोई भी एलिमेंट भी हो तो उसको आपको ध्यान से यूज़ करना है। और नंबर थ्री, जो फॉन्ट है, आपने यहाँ पर मेरे ख्याल से तीन अलग अलग फॉन्ट यूज़ किए हैं या दो है, I guess, I am not sure, save up to का फॉन्ट और ये फिफ्टी परसेंट का फॉन्ट सेम है, मुझे लग रहा है अलग अलग है। तो कभी भी आप एक या मैक्सिमम दो फॉन्ट कॉम्बिनेशन यूज़ करें, और इसमें तो हार्डली कुछ फॉन्ट है, हार्डली कुछ टेक्स्ट है, सॉरी। तो जैसे स्पेशल ऑफर और save up to fifty percent off, दो ही टेक्स्ट है, तो आप एक ही फॉन्ट यूज़ करो, ज़्यादा फॉन्ट यूज़ मत करो। और जो प्लेसमेंट है उसको भी थोड़ी एनहेंस हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि मेरा ध्यान इस प्रोडक्ट पे नहीं जा रहा है, इस टेक्स्ट पे ज़्यादा जा रहा है, जबकि हमें प्रोडक्ट भी प्रोडक्ट पे भी ध्यान जाना चाहिए ना अच्छे से, किस चीज़ पे स्पेशल ऑफर है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम फिक्स करेंगे। तो ये तीनों चीज़ें एक्सप्लेन करने का सेंस इसलिए था क्योंकि मैं नॉर्मली मैंने ये जो सीरीज़ शुरू की है वो इसलिए शुरू की है क्योंकि मैं आपके design को फिक्स करूँ, बट इन दिस केस मैं आपके design को पूरी तरीके से चेंज कर दूंगा, जिससे आपको भी आइडिया आ जाएगा कि एक अ, अच्छे और I am sorry बुरे design में क्या फ़र्क होता है। Very sorry for that, I don't think I should call it bad, but yeah it's not good. Okay, so let's fix this. So सबसे पहले तो जो इमेज है हेडफोन्स की वो हम लोग ऐड कर देते हैं यहाँ पर। ऑल राइट, सो मैंने इस हेडफोन की इमेज को ऐड कर दिया है, जो आपने ही हेडफोन यूज़ किए है वही इमेज है यहाँ पर। ऑल राइट, सो अब जैसे ही मैं इस हेडफोन को देखता हूँ तो मुझे एक ऐसी सेंस ऑफ फील चाहिए कि जिससे ये प्रीमियम लगे। और मुझे ना स्कल कैंडी के हेडफोन्स मैंने पहले बहुत यूज़ किया है, उनमें ना बेस बहुत ज़्यादा होता है, तो मैं इस design के थ्रू बेस को एनहांस करना, मतलब बेस इसका मेन एलिमेंट है इस हेडफोन्स का, वो दिखाना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं एक बैकग्राउंड इमेज यूज़ करूँगा। ये जो बैकग्राउंड इमेज है ये मैंने फ्री पिक से डाउनलोड किया है, तो आप लोग जाके सर्च करके ये सेम बैकग्राउंड इमेज डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो इमेज था ये मुझे काफ़ी सही लगा, जो प्रॉपरली जस्टिफाई करता है बेस को। तो इसे मैं नीचे प्लेस कर दूंगा कुछ ऐसे। तो लिक्विड जो है ये इंडिकेट कर रहा है बेस को। और यहाँ पर भी कुछ चीज़ें हैं जो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है, जैसे कि ये जो कुछ एलिमेंट है ये मुझे कुछ सही नहीं लग रहे, तो इन्हें मैं इरेज करूँगा। तो इसे सिलेक्ट करेंगे, क्रिएट करेंगे एक layer mask, layer mask selected रहना चाहिए। बी प्रेस करेंगे ब्रश टूल के लिए और मेक श्योर करना है कि जो हमारा फोरग्राउंड कलर है वो ब्लैक रहे, और इसे मैं इस तरीके से इरेज कर दूंगा। अब ये वाइट इसलिए हो गया क्योंकि हमारे बैकग्राउंड का जो कलर है वो वाइट है, इसे डिलीट कर देंगे। और यहाँ पर जाकर मैं एक सॉलिड कलर ऐड कर दूंगा ब्लैक का, इसे नीचे मूव कर लेंगे, इसे नाम दे देंगे हम बीजी, ठीक है। तो ये हो गया, काफ़ी सही लग रहा है। अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा एम्प्टी स्पेस मुझे लग रहा है, तो मुझे इसका जो फील है बेस का या जो बैकग्राउंड का उसे और एनहेंस करना है। तो मैं इसका एक डुप्लीकेट बना लूँगा कंट्रोल जे प्रेस करके, और कंट्रोल टी प्रेस करेंगे ट्रांसफॉर्म टूल के लिए, इसे रोटेट कर लेंगे और मैं थोड़ा छोटा कर लूँगा कुछ ऐसे।
ऑल राइट, तो यहाँ पर एंटर कर देंगे। अब यहाँ पर हमें कुछ इस तरीके के हार्ड एजेस मिल रहे हैं तो उससे भी मैं इरेज कर दूंगा। इस तरीके से लेयर मास्क को सिलेक्ट करना है, बी प्रेस करना है और चाहिए तो मैं ब्रश टूल को थोड़ा बड़ा कर लूँगा और इस तरीके से जो एजेस है उस पर, क्योंकि ये शेप ऐसा है कि अच्छे से ब्लेंड और मिक्स हो जाता है तो इसमें ज़्यादा टेंशन लेने वाली हमें बात नहीं है जब भी हम इसे डुप्लीकेट करें। तो अब थोड़ा बेटर लग रहा है, यह है बिफोर आफ्टर। अब थोड़ा ये बेस को और भी ज़्यादा एनहांस करना है, कर रहा है जो कि मुझे चाहिए, ठीक है। बट अभी भी ये इतना मुझे सही नहीं लग रहा है क्योंकि जो हेडफोन्स का कलर टोन है ना, वो जो हमारा बैकग्राउंड का ब्लैक है उससे मैच नहीं हो रहा है। तो उसे फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पर सिंपली जाके एक कर्व्स ऐड कर देता हूँ और इससे मैं क्लिप मास्क कर दूंगा। तो इसे सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके क्रिएट क्लिपिंग मास्क, ताकि वो सिर्फ हेडफोन्स पे इफेक्ट करे। और इससे मैं थोड़ा सा इस तरीके से जो कॉन्ट्रास्ट है इस हेडफोन्स का वो मैं बढ़ा दूंगा हल्के से। तो बहुत छोटी चीज़ है बट ये पूरे सीन को काफ़ी अच्छे से ब्लेंड कर रहा है और अब काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है मुझे। तो अब आपने जो टेक्स्ट यूज़ किया था स्पेशल ऑफर का, उससे मैं ऐड करूँगा, बट उसे हम थोड़ा सा डिफरेंट वे में यूज़ करेंगे। तो टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करेंगे, फॉन्ट धर्मा गॉथिक सही है, यही फॉन्ट मुझे चाहिए था, और मैं टाइप कर दूँगा स्पेशल ऑफर, ठीक है। इसे बड़ा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। चाहेंगे यहाँ पर पैराग्राफ अलाइनमेंट में सेंटर अलाइन कर देता हूँ और इसे मैं थोड़ा और बड़ा कर दूंगा कुछ ऐसे। ऑल राइट, कुछ इस तरीके से ये सही लग रहा है अब, और थोड़ा सा बड़ा। All right, this is looking good. अब जो इसका फिल है उसे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पे, ठीक है। एंड uh, फिर जाएंगे इफेक्ट्स में, ऐड करेंगे एक स्ट्रोक। स्ट्रोक काफ़ी कम रखेंगे, अराउंड चार, ठीक है। और इसे वाइट कलर दे देंगे, ठीक है। तो ये काफ़ी सही लग रहा है, चार थोड़ा ज़्यादा है, तीन मेरे ख्याल से सही रहेगा। ओके, इससे मैं नीचे प्लेस कर दूंगा हमारे हेडफोन्स के, और फिर राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे, क्योंकि हमें इस पर ऐड करना है लिक्विफाई इफेक्ट। तो लिक्विफाई लिक्विफाई जो इफेक्ट है वो डायरेक्टली टेक्स्ट पे ऐड नहीं होता, तो इसे हम इसलिए हमें टेक्स्ट को कन्वर्ट करना पड़ता है स्मार्ट ऑब्जेक्ट में। फिर हम जाएंगे फिल्टर और यहाँ पर मिल जाएगा लिक्विफाई। ऑलराइट, लिक्विफाई में आपको जाना है और ये जो फोर्थ टूल है पकड़ टूल, उसे सेलेक्ट करना है। ब्रश साइज़ काफ़ी बड़ी रखनी है, कुछ ऐसे, इतनी बड़ी सही है। और जो डेंसिटी है वो मेक श्योर करना है फिफ्टी पे हो, और जो रेट है वो एटी एटी पे हो। ये I guess default ही था। और यहाँ पर जाकर मैं बस क्लिक करके होल्ड करूँगा, जिससे ये इस तरीके से स्ट्रेच होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। एंड फिर प्रेस करेंगे ओके पर। तो ये ऐसा लग रहा है कि ये हेडफोन्स के ये एरिया में जाके वो स्ट्रेच हो रहा है, क्योंकि बेस के वजह से वो खींच रहा है उस टेक्स्ट को। तो ये आइडिया मैं देना चाहता हूँ और ये फील मैं डेवलप करना चाहता हूँ, ठीक है। फिर इस पर भी मैं एक लेयर मास्क ऐड कर दूंगा, बी प्रेस करूँगा ब्रश टूल के लिए, इस बार बड़ा करेंगे ब्रश को और इस तरह से क्लिक कर देंगे, तो एक वो डेप्थ, सेंस ऑफ डेप्थ मिल जाता है। और थोड़ा सा बड़ा करके तो ये काफ़ी अच्छा ऐसा लग रहा है कि वो खींच रहा है इस पर्टिकुलर एरिया में, and that is exactly what I want. तो ये एक फील काफ़ी अच्छी यहाँ पर हमें मिल जाती है। और जो स्पेशल ऑफर टेक्स्ट था आपका वो भी मैंने यूज़ कर लिया है। अब जो नेक्स्ट टेक्स्ट का टेक्स्ट था आपका सॉरी वो है save up to fifty percent off. So या तो फिफ्टी परसेंट ऑफ लिखना चाहिए या तो save up to fifty percent. Save up to fifty percent off ये थोड़ा सा मुझे और लग रहा है, बट ठीक है। हाँ, उससे पहले अब जो स्पेशल ऑफर है ये यहाँ पर इतना विजिबल है नहीं, तो इसका मैं एक और एक डुप्लीकेट ले सकता हूँ, मतलब और एक बार इसे ऐड किया जा सकता है क्योंकि हमने इस टेक्स्ट को as a design element use किया है। बट मान लीजिए मुझे स्पेसिफाई भी करना है अच्छी तरीके से, तो वो भी मैं यहाँ पर कर देता हूँ स्पेशल ऑफर। ठीक है, अब जैसे कि मैंने कहा था हमें एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो फॉन्ट कॉम्बिनेशन यूज़ करना है, तो यहाँ पर जो सेकंड फॉन्ट मैं यूज़ करूँगा वो होगा integral, one of my favourite font. मुझे ये फॉन्ट बेहद पसंद है। ठीक है, तो इंटेग्रल ओके मीडियम सही रहेगा, इसे मैं छोटा कर दूंगा कुछ ऐसे। अब इसे हाईलाइट करने के लिए मैं यहाँ पर जाकर एक रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पर ऐड कर दूंगा, और मुझे फिल नहीं चाहिए तो फिल को मैं सेट कर दूंगा नन पे, सिर्फ चाहिए स्ट्रोक। स्ट्रोक हम सेट कर देंगे टू पिक्सल्स पर, वाइट कलर सही है, और इसे मैं राउंडेड कर दूंगा। टू थोड़ा सा कम लग रहा है मुझे तो थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। अब ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो अब मैं इसे थोड़ा सा कम कर दूंगा। नाइन तो बहुत ज़्यादा है, सेवन पे रख देते हैं, सिक्स सही रहेगा। ऑल राइट, तो इस तरीके से जो स्पेशल ऑफर है वो भी हाईलाइट हो जा रहा है। अब जिस ब्रांड का ये आ, क्या बोलते हैं हेडफोन्स है, वो ब्रांड का लोगो भी ऐड करना काफ़ी ज़रूरी है या इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अभी इस लोगो को हो सकता है हर कोई आइडेंटिफाई नहीं नहीं कर पाए, तो वो हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पर I guess मेरे पास, तो यहाँ पर मैं सिंपली कॉपी पेस्ट कर दूंगा इस लोगो को और यहाँ पर सेट कर दूंगा। और जो सेकंड टेक्स्ट है वो भी मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगा। तो ये हो गया हमारा फाइनल कंप्लीट डिज़ाइन। बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने शेप के नाम पे सिर्फ ये बैकग्राउंड एलिमेंट यूज़ किया है, जिससे कंप्लीट जो फील है उस प्रोडक्ट की वो बाहर आ रही है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि हमेशा आपको शेप्स नहीं यूज़ करने हैं, अगर आप यूज़ करते हो तो बहुत संभाल के यूज़ करो। So that is a wrap for today guys. I hope आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मुझे पता है ये वीडियो डालते हुए काफ़ी लेट हो गया है क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सही नहीं चल रही थी, तो वीडियो काफ़ी लेट आ रहा है। बट एनीवेज, देर आएंगे दुरुस्त आएंगे। तो चलिए इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आप चाहो तो यार मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, डोप डॉट मोशंस और Nikhil Pawar पे सारे लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और जिन लोगों को नहीं पता, मैंने मेरा पहला आफ्टर इफेक्ट्स कोर्स लॉन्च किया है, that is getting started with After Effects, Hindi में है विद इंग्लिश सबटाइटल्स। करंटली एक स्पेशल डील पे चल रहा है जहां पर अगर आप इसे परचेज करते हो तो आपको मेरा 550 प्लस मोशन ग्राफिक्स पैक बिल्कुल फ्री मिलता है। तो उसकी भी मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है, जाके ज़रूर चेकआउट करें।
तो या दैट इज़ ऑल. मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.